हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE में। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों से रिलेटेड सही, सटीक एवं संपूर्ण जानकारी आपको देते हैं। तो किसी भी प्रकार की दवा की जानकारी चाहिए तो एक बार हमारे इस चैनल को जरूर विजिट कीजिएगा। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन कॉफसिल के एक्सपर्डीन गार्गल के बारे में। जी हाँ, कॉफसिल का जो ये गार्गल होता है ना, गले में जब आपको इन्फेक्शन हो जाता है, बहुत ज़्यादा इरिटेशन या जलन होती है, खरास वाली समस्या है, टॉन्सिल वाली समस्या है या टॉन्सिल में इन्फेक्शन है, तो इन सारे समस्याओं में ये गार्गल को आपको गार्गल करना पड़ता है, गरारा करना पड़ता है और इसका बहुत ही अच्छा असर देखने को मिल जाता है। तो आज हम बात करेंगे इस कॉफसिल के एक्सपर्डीन गार्गल के अंदर मेन कंपोजिशन कंटेंट क्या चीज़ मिला हुआ होगा, इसका उपयोग कहां-कहां देखने को मिल जाता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, मतलब इस गार्गल की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, कॉफसिल के गार्गल के अंदर अगर हम कंपोजिशन की बात कर लें तो क्या मिला होगा, पोविडोन आयोडीन, जो कि 2% के अमाउंट में मिला होगा। मैन्युफैक्चर की बात कर लें तो बहुत ही अच्छी कंपनी आपकी सिप्ला हेल्थ केयर लिमिटेड बनाती है। रूम टेम्परेचर पे स्टोर कर सकते हैं और 100 एम एल के गार्गल की बॉटल की कीमत लगभग 150 से 160 रुपये, 70 रुपये के आसपास आ जाती है। फिर हम बात करेंगे इसके उपयोग की। मेनली ये गार्गल कहाँ कहाँ इसका इस्तेमाल देखने को मिलता है, तो मेनली ये आपका वेरियस जो आपके वायरसेस होते हैं, जो जर्म्स होते हैं, जो कि फ्लू कॉज करते हैं, कोल्ड कॉज करते हैं और कॉमन जो रेस्पिरेटरी की डिजीजेस कॉज करते हैं, उनको मारने के लिए, उनको किल करने के लिए ये गरारा किया जाता है, गार्गल किया जाता है। साथ ही साथ आपके टॉन्सिलाइटिस वाली समस्या है, टॉन्सिल में इन्फेक्शन हो गया, फेरिंज में इन्फेक्शन हो गया, फेरिंजाइटिस वाली समस्या है, तो इन सारी समस्याओं से भी राहत दिलाने का काम करेगा। साथ ही साथ रिस्पिरेटरी में जो बैक्टीरिया हैं, जो वायरसेस हैं, उनके मल्टीप्लिकेशन, उनके ग्रोथ को प्रिवेंट करने के लिए ये गार्गल बहुत ही ज़्यादा उपयोगी साबित होगा। तो यहाँ यहाँ इसका उपयोग देखने को मिल जाता है। फिर हम बात करेंगे मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम करने का तरीका क्या है। तो देखिए, इसमें जो बीटाडीन गार्गल है, इसमें पोविडोन आयोडीन मिला है, जो कि एक तरह से एंटीसेप्टिक मेडिसिन होती है, जो कि हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म को आपके जो माउथ या ओरल कैविटी में या आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक में जो भी हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, वायरसेस हैं, उनको किल करती है, उनका मल्टीप्लिकेशन होने से रोकती है और रेस्पिरेटरी वायरस को फैलने से भी रोकती है। और आपके जितनी भी समस्याएं हैं ना, टॉन्सिलाइटिस है, फैरिंजाइटिस है, गले में खराश है, इन्फेक्शन है, दर्द है, चुभन है, इरिटेशन है, सब कुछ यहाँ पे ठीक करने का ये काम करता है और इसके काम करने का यही तरीका है। फिर हम बात करेंगे डोजेस, सही डोज क्या होगा। देखिए, इसका सही डोज तो आपके डॉक्टर के हिसाब से रहेगा तो ज़्यादा सही है, क्योंकि वो आपकी कंडीशन के हिसाब से आपको डोज बताते हैं। वैसे आपको अगर यूज़ करना है तो इक्वल अमाउंट, जितना एक ढक्कन अगर मान लीजिए इसको ले रहे हैं तो वाटर के साथ डाइल्यूट करके एटलीस्ट 30 मिनट तक अपने पूरे माउथ में, ओरल कैविटी में आपको गरारा करना है, गार्गल करना है, फिर उसके बाद इसको थूक देना है या स्पिट आउट कर देना है। तो आपके जितने भी बैक्टीरिया वायरस है वो आपके किल हो जाएंगे, बाहर चले जाएंगे, फिर आप धुल सकते हो। फिर हम बात करेंगे प्रिकॉशन, क्या सावधानियां बरतनी है। तो इस्तेमाल करने से पहले लेबल का डायरेक्शन अच्छे से जरूर पढ़ें। हर दो से चार घंटे में इसका गार्गल को रिपीट करते रहें ताकि अच्छे से इसका असर देखने को मिल जाए। बच्चों की पहुंच से दूर रखें, उन्हें कराना हो तो खुद की देखरेख में कराएं। साथ ही साथ जितना भी डोज बताया जाए खुद से ज़्यादा अमाउंट में ना ले जाता है ना। सो, बात करेंगे साइड इफेक्ट। साइड इफेक्ट वैसे तो जल्दी नहीं आता, रेयर होता है, लेकिन अगर आप सही तरीके से यूज़ नहीं किए तो जैसे आपको थ्रॉट में इरिटेशन या रैशेस देखने को मिल सकते हैं, रेयरली होगा। सो, ये था आपका कॉफसिल का एक्सपर्डीन गार्गल, एक ऐसा गार्गल जो कि गले में खराश, चुभन, जलन, इरिटेशन, टॉन्सिल के इन्फेक्शन हुआ, फायरिंग के इन्फेक्शन हुआ, सभी ओरल कैविटी में जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो जर्म्स होते हैं उनको किल करने के लिए ये यूज किया जाता है। इस गार्गल की जानकारी आपको कैसी लगी? अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला गार्गल, अगला जो भी आपको चीज प्रोडक्ट की जानकारी चाहिए ना, एक बार कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले मेडिसिन की information के साथ। तब तक के लिए thank you so much, all the very best.